यह कहता है एक black body है जिसका temperature 727 degree celsius रडियेट पावर 60 watt and temperature of the surrounding is 227 degree celsius ते तेंपरेचर अब ब्लैक बोडी चेंज 1227 अब समझना अब यहाँ stephen's law modify होके आएगा ध्यान से देना ध्यान देखना मैं कैसे कर रहा हूं अगर कोई black body है जिसका temperature T है और बाहर जो surrounding है उसका temperature कुछ है ती नॉट तो अब जो होता है rate of energy radiation या पाम और या rate of loss of heat वो पहले से compare में चेंज हो जाएगा ठीक है कि पहले जब वो टी नॉट कंसीडर नहीं करते थे ठीक है तो अब जो इस्टेफेंस लाएगा एनर्जी रेडियेटेड टी टाइम में सिगमा है इनिसीटिवीटी टी माइनस टी नॉट की पामर फोर दाट इस स्माल टी और एरिया दाट इस्टेफेंस रेडियेटेड बाइड ब्लैक बोडी विन दे शराउंडिंग टेंपरेचर इस टी नॉट कंसीडर टी नॉट यहां पर मैं कंसीडर कर रहा है ठीक है यह क्या गया अब यहां आपको याद रखना है कि यहां दो केसे हैं पहले तो ब्लैक बोडी का टेंपरेचर टी लगाय। सेवंटेट और टो तू टू तू से उवंटेट टो सेवंटेट केल्विन कि तू सेवंटेट टीटू बाद में टेंपरेचर। तो इसमें 272 दो दो दैट इस 1500 Kelvin यह टेमपरेचर हो गया अब यह जो था तो जो पावर राइडियेटेड था मतलग इवाई टी की जो वैलू था वह 60 था दैट इस पावर पहले वाले केश में तो पावर पी टू हमें निकालना है ठीक है समझता पहले वाले केश उपन लिख दिया हूँ अब यह टी उठके इधर आएगा और एरिय तिक है उसी ब्लैक बड़ी का सेम है तो पावर बनेगा तो पावर इस डारेक्टी प्रपोर्शनल तू पावर 4 क्योंकि बागी सब सेम है एक ही black body के लिए चलू भीया तो value रखो और calculate करो कुछ नहीं है बस calculation है तो calculation है तो हमें तो करना पड़ेगा ना भई करेगा कौन तो बाद में रखो मैं P2 upon P1 is equal to surrounding temperature तो सेम है surrounding temperature कितना था surrounding temperature T0 and the temperature are 227 T0 surrounding temperature 227 plus 273 add 200 400 500 Kelvin तो ये 500 Kelvin इसका मतलब है हुआ कि जो T2 देखना पहले P2 लिखा हो तो T2 पहले तो T2 चलो T2 रखो T2 तो T2 तो T2 500 minus 500 minus 500 minus 1500 1500 minus 500 की power 4 divided by divided by 1,000 minus 500 की power 4 अब ये जो calculation अगर इसको कर लोगे तो तो तुमारा solution solve हो जाएगा इसको थोड़ा धंग से लिक लो 15 minus 5 की power 4 and that is 10 minus 2 0 निकाल दिया की power 4 a minus b का whole square लगा दो तो ये 15 का square और plus 5 का square और यह जाएगा 15 का square minus 5 का square divided by 10 का square plus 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 5 का square और plus 10 का square minus 5 का square अब तो calculate कर लोगे तो 15 का square कितना हो गया है दो सो पचीश माइनस पचीश डिवाइड कर दू हंडेड प्लस पचीश 25 और हंडेड माइनस 25 तो फास्ट कल्कुलेट कर लो और दो सो पचीश पचीश दो सो पचास मल्टिप्लाइड वाई 200 इस उकल टू डिवाइड वाई एक सो पचीश और माइनस 75 तो काट लो पचीश तीयां पचाटर ठीक है और यह पचीश से आड़ बार में कट जाएगा और पचीश पाचे ठीक है चीश पाचे एक सूपचीश और यह इधर टेन बच गया ना इधर 5.2 मतलगे आजाएगा 16 बाइटीरी ना बड़ा लंबा मिनात किया यार तो यह 16 बाइटीरी तो 16 बाइटीरी अप चलो पीवन अपन त तो यह आजाएगा 30 मतलग 16 बाइटीरी ना बड़ा 320 वाट थेंदेर ट्वाट है कोई यार हाँ हाँ क्यों नहीं क्यों नहीं वाई बी आप्ट्शन साई है ना चलो वीडियो झाल झाल